हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो acrylic painting ट्यूटोरियल्स का जो अभी इन दिनों सीरीज चल रही है वो आप लोगों के लिए हेल्पफुल चल रहे होंगे मुझे लगता है, है ना। और अगर आप अपना वर्क मुझे दिखाना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करेंगे। यहाँ पर डिटेल्स डाल दूंगी मैं इंस्टाग्राम की मेरे, और साथ में नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स को भी चेक करेगा, वहां पर भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता है ना, वहां भी चेक करेगा, वहां पर आपको डिटेल्स मिलेंगी मेरे इंस्टाग्राम प्रोफाइल की, ठीक है। वहां पर आप फॉलो कर लीजिएगा इंस्टाग्राम को। और आप अपना वर्क अगर मुझे दिखाना चाहते हैं तो आप अपने वर्क के ऊपर मुझे टैग कर दीजिएगा, तो मैं आपका वर्क देख पाऊंगी। आ, इसके अलावा आप लोग जो ड्राइंग्स की जो आप लोगों की रहती है कि ड्राइंग्स अवेलेबल कराइए मैम, तो उन ड्राइंग्स को, सभी ड्राइंग्स को जो हम यहाँ पर कर रहे हैं, यहाँ पर जो हम यूट्यूब के ऊपर जो हम करेंगे ट्यूटोरियल्स, इनकी ड्राइंग्स मैं आप लोगों को अवेलेबल कराऊंगी मेरे इंस्टाग्राम के थ्रू, ठीक है। तो इंस्टाग्राम के, के ऊपर जाइएगा आप, देखिएगा वहां पर एक स्टोरी सेक्शन है, वहां स्टोरी सेक्शन के अंदर एक ड्राइंग का स्टोरी सेक्शन मिलेगा आपको सेपरेट, उस पे जाएगा और वहां चेक करेगा कि कौन सा ट्यूटोरियल हम यहाँ पर कर रहे हैं और उसके रिगार्डिंग आपको ड्राइंग वहां पर मिल जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से और ज्यादा हेल्पफुल हो सकता है, मैं मानती हूँ। अगर मैं कुछ सिखा रही हूँ तो मैं आपकी ज्यादा मदद कर पाऊंगी, ठीक है। अगर आप नहीं जानते हैं मुझे तो हाय, मेरा नाम पूजा है और ये मेरा आर्ट चैनल है Artista Pooja Hindi. यहाँ मैं बात करती हूँ बड़ी सिंपल लैंग्वेज में और शेयर करती हूँ अपनी आर्ट नॉलेज आप लोगों के साथ। तो बनना चाहते हैं इस ब्यूटीफुल आर्ट कम्युनिटी का हिस्सा तो Subscribe बटन दबा लीजिएगा और साथ में दबा लीजिएगा बेल नोटिफिकेशन। और वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो में, इस ट्यूटोरियल में हम सीखने वाले हैं वाटरफॉल टेक्निक। तो acrylic painting के अंदर वाटरफॉल थोड़ा सा ट्रिकी होता है और ये वाला जो वीडियो मैंने बनाया है Beginners के लिए बनाया है, बहुत ज्यादा लेयर्स यूज नहीं करूंगी यहाँ पर, मैं एकदम इजी रखूंगी। तो अगर आप बिगनर हैं और वाटर कलर वाटरफॉल बनाना चाहते हैं मेरे साथ तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल हो सकता है, ठीक है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं इस वीडियो को जल्दी से।
तो अगर मटेरियल के रिगार्डिंग ऑलरेडी आपको नॉलेज है तो आप मटेरियल यहाँ पर स्किप कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर शुरुआत में मैं मटेरियल दिखा रही हूँ आपको कि कौन कौन सा मटेरियल आपको यहाँ पर यूज़ करना है, ठीक है। टेन बाई ट्वेल्व का यहाँ पर कैनवस बोर्ड यूज़ करने वाली हूँ मैं, और यहाँ पर फेबल कैसल का लिया है मैंने कैनवस बोर्ड। अब देखो यहाँ कोई ब्रांड प्रमोशन नहीं है, अगर आपको आपके पास ये नहीं है तो आप कुछ और भी यूज़ कर सकते हो। अच्छा, यहाँ पर कैनवस पैड भी एक अच्छा ऑप्शन रहता है जो कि हम टेन बाई ट्वेल्व का ही यहाँ पर यूज़ करेंगे अगर करेंगे तो, ठीक है। तो कैनवस पैड के रिगार्डिंग भी मैंने वीडियो बना रखे हैं, आप चेक करना एक बार। अच्छा, यहाँ पर पैलेट ले रही हूँ मैं, यहाँ पर वुडन पैलेट ले रही हूँ। ये पैलेट मैं फर्स्ट टाइम यूज कर रही हूँ तो अभी मैं आपको नहीं बता पाऊंगी कैसी है। अगर मुझे पसंद आएगी तो मैं नेक्स्ट टाइम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी कि इस पैलेट को आपको लेना चाहिए या नहीं। जो कलर्स हम यहाँ पर यूज करेंगे एक्रेलिक कलर्स यूज करेंगे, कैमल के नाइन एम एल वाला जो ट्वेल्व का सेट आता है वो हम यहाँ यूज करेंगे। तो ये जो सेट है ये बिगनर सेट बोलती हूँ मैं बिल्कुल। तो अगर आप बिगनर हो तो आपको ये सेट बाय करना चाहिए, ये सेट बहुत अच्छा है, तो ये सेट आपको बाय करना चाहिए अगर आप बिगनर हो तो।
क्लॉथ ले लेंगे। क्लॉथ के लिए मैं यहाँ पर है ना टॉवल क्लॉथ लेना पसंद करती हूँ, क्योंकि टॉवल क्लॉथ में मैंने देखा है ब्रशेस बहुत अच्छे से वॉश होने के बाद क्लीन होते हैं। कुछ ब्रशेस मैं आपको दिखा रही हूँ अपने यहाँ पर, जो कि मैं यूज़ करती हूँ अपनी Acrylic Painting के लिए। तो इनमें से जो ब्रशेस मैं यहाँ पर निकालूंगी वो मैं आपको बता दूंगी डिटेल उस समय, ठीक है। तो अगर आपके पास सपोज करो ये वाला सेट नहीं है तो आप नॉर्मल भी जो भी आपके पास सेट है वो उससे भी आप ये पेंटिंग बना सकते हो। ये जो पेंटिंग है ये काफ़ी लंबा tutorial लिया है मैंने, अराउंड 18 मिनट्स का tutorial है ये, और ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो सकता है। तो अगर आप वाटर कलर बिगनर हो तो आपके लिए अच्छा रहेगा ये tutorial. कैनवस बोर्ड खोल लेते हैं सबसे पहले और फिर हम उसमें ड्राइंग बना लेते हैं। ड्राइंग के रिगार्डिंग मैंने आप लोगों को शुरुआत में ही बता दिया था कि आपको इंस्टाग्राम पे जाना पड़ेगा वहाँ पर मेरे, और इंस्टाग्राम को पर आप फॉलो भी कर सकते हो और फॉलो कर लेना, और फिर आप उसके ऊपर ड्राइंग का जो एक आपको ऑप्शन मिलेगा स्टोरी सेक्शन में, वहां से आप ड्राइंग ले सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर हम पेंट्स निकाल लेते हैं। सबसे पहले हम वाइट लेंगे। वाइट मैंने लिया है 40 एम एल वाली ट्यूब से मेरी, और बाकी मैं पेंट्स यहाँ पर अपने जो मैंने आपको सेट बताया 9 एम एल वाला बिगनर वाला उसमें से लूंगी, ठीक है। तो कोबाल्ट ब्लू लेंगे, पर्शियन ब्लू लेंगे, ब्लैक लेंगे और बर्न सियाना लेंगे। अब देखो यहाँ पर मैं ये वाला सेट क्यों यूज़ कर रही हूँ, ये वाला सेट मैं आप लोगों के लिए यूज़ कर रही हूँ। वैसे मैं अगर बनाती पेंटिंग तो I think मैं अपना नॉर्मल जो मेरे पेंट्स हैं उनमें से बनाती, बट मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों को लगे कि ये वाले बिगनर हैं हमारे पास सेट, हम इससे कैसे बनाएं, तो इस वजह से मैंने ये वाला सेट यहाँ पे आपके लिए लिया है। ब्रशेस जो है यहाँ पर एंगुलर ब्रश लिया है मैंने नंबर 8 और फ्लैट ब्रश। तो ये ब्रश आप ले सकते हो। सबसे पहले ब्रश को आपको हल्का सा गीला करना है कंटेनर में, वाटर से भरा हुआ कंटेनर चाहिएगा हमको, वो लेंगे और उससे आप सबसे पहले वेट कर लोगे ब्रशेस को। मॉइस्चर होना चाहिए हल्का सा ब्रशेस में, है ना। तो पानी ऐड कर लेंगे और साथ में हम यहाँ पर ब्राउन का एक डार्क टोन बना लेंगे। ब्राउन का डार्क टोन बनाने के लिए, रॉ अंबर बनाने के लिए आप क्या करोगे, आप ब्लैक और बर्न सियाना मिक्स कर लोगे। ब्लैक और बर्न सियाना से आपको वहां पर डार्क टोन यहाँ पर मिल जाएगी। और उससे हम यहाँ पर देखो वाटरफॉल का यहाँ पे मैंने आप लोगों के लिए आज का जो पेंटिंग चॉइस किया है, वाटरफॉल वाला पेंटिंग चॉइस किया है। यहाँ पर हम जो वाटरफॉल का सराउंडिंग है उसको रेडी कर रहे हैं, तो उसके लिए हम यहाँ पर रॉक्स के लिए जो है डार्क ब्राउन कलर लगाएंगे, ठीक है। डार्क ब्राउन बोलते हैं यूजुअली, उसको आपको समझ में आ जाएगा, इसलिए मैं डार्क ब्राउन बोल रही हूँ। वैसे आप उसको रॉ अंबर हम इसको बोलते हैं, ठीक है। रॉ अंबर बनाने के लिए आप बर्न सियाना और ब्लैक यूज करोगे। तो यहाँ पर हम इसको अच्छे से अप्लाई कर लेते हैं। जहां जहां हमको इसके डार्क टोन्स शो करने हैं वहां पर आप इसको सब जगह अप्लाई कर लोगे। अब देखो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगी कि वीडियो को देखना कैसे है और आपको अगर पेंटिंग बनानी है तो वो कैसे करना है। अगर आपको पेंटिंग बनानी है मेरे साथ तो आप एक बार पूरा वीडियो देखो, ठीक है। उसके बाद आपको अगर पेंटिंग पसंद आती है और पेंटिंग बनाने का मन करता है तो फिर आप वापस से वीडियो को रिपीट करोगे और पेंटिंग मेरे साथ साथ बनाओगे, पॉज करते जाओगे वीडियो को और पेंटिंग को आप बनाते जाओगे, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है पेंटिंग मेरे साथ साथ बना सकते हो।
चलिए, आप लोगों से एक फेवर चाहिए था, करोगे आप मेरी हेल्प? इस वीडियो को शेयर करना अपने उन फ्रेंड्स के साथ जिन्हें ड्राइंग या पेंटिंग करना पसंद है, है ना। तो हम मिलकर पाँच जनों की हेल्प कर सकते हैं क्या? तो चलिए पाँच जनों का हम गोल लेते हैं और हम यहाँ पर मिलकर फाइव लोगों को फॉरवर्ड करेंगे ये वाला वीडियो। ओके, तो चलिए आप मेरी हेल्प करिएगा। तो ऐसे में क्या रहेगा, छुट्टियाँ चल रही हैं तो हेल्पफुल हो जाएगा स्टूडेंट्स के लिए, जो आर्ट लवर्स हैं उनके लिए, है ना। तो चलिए अब हम यहाँ पर स्काई बना लेते हैं। स्काई के लिए हम यहाँ पर यूज़ करेंगे व्हाइट और कोबाल्ट ब्लू, केवल दो ही शेड्स यहाँ पर यूज़ करें हैं मैंने। और नीचे वाटर के लिए हम यहाँ पर तीन शेड्स यूज़ करेंगे। कौन कौन से लेंगे, पैलेट में जो निकाले थे, व्हाइट लेंगे, पर्शियन ब्लू और कोबाल्ट ब्लू। तो सबसे पहले पर्शियन ब्लू और कोबाल्ट ब्लू लगाओगे और स्ट्रोक्स आप हॉरिजॉन्टल ले लोगे और साथ में फिर आप उसमें व्हाइट ऐड करते चले जाओगे, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर हमने व्हाइट ऐड कर देना है उसमें, और यहाँ पर हम हॉरिजॉन्टल स्ट्रोक्स ही अप्लाई करेंगे वाटर के लिए। नीचे वाले पोर्शन में वाटर है और ऊपर वाले पोर्शन से वाटरफॉल फॉल होगा, ठीक है। तो इस तरह से हमको नीचे वाला पोर्शन पूरा ही ब्लू बना देना है। बचा हुआ जो एरिया है यहाँ पर उसको मैं रॉक के लिए फिर से डार्क कलर ऐड कर रही हूँ उसमें, ठीक है। तो उसके लिए हम यहाँ पर ब्लैक और ब्राउन का कॉम्बिनेशन ऐड कर लेंगे। अब देखो कॉर्नर्स में यहाँ पर रॉक्स हैं, तो रॉक्स के लिए हम यहाँ पर ऐड करेंगे ब्लैक और ब्राउन, दोनों शेड्स हम यहाँ पर ले लेंगे। और ब्रश कौन सा बहुत अच्छा रहेगा इसके लिए, फ्लैट ब्रश लोगे या तो, या फिर आप इसके लिए हॉरिजॉन्टल ब्रश लोगे। अच्छा एक चीज और कहना चाहूंगी आपको, अगर आप एब्सोल्यूट बिगनर नहीं हो तो ये वीडियो मुझे नहीं लगता आपके लिए हेल्पफुल होगा, क्योंकि ये वीडियो मैंने बनाया है एब्सोल्यूट Beginners के लिए, ठीक है। तो अगर आप एब्सोल्यूट बिगनर नहीं हो, ऑलरेडी पेंटिंग जानते हो, तो मुझे लगता है आप इसको स्किप कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर वाटरफॉल बनाना सीख रहे हैं हम, अगर हम बिल्कुल एब्सोल्यूट बिगनर हैं तो। तो साइड की रॉक्स हम बनाएंगे। रॉक्स के लिए आप हॉरिजॉन्टल मार्क्स लगा दोगे ब्रश की हेल्प से और इन हॉरिजॉन्टल मार्क्स को आप फिल कर दोगे, ठीक है। गैप छोड़ छोड़ के लगाने हैं मार्क्स आपको, जिससे आप उसमें रॉक्स का लुक दे सको, ठीक है। तो अभी तो जो पेंटिंग है मुश्किल से आधी से भी बहुत कम यहाँ पर बनी है और इसके लिए हम शुरुआत करते हैं बेस लेयर से। तो जब भी शुरुआत करते हैं डार्क लेयर्स बेस लेयर्स से शुरुआत कर देते हैं, क्योंकि वाटरफॉल जो हम बनाएंगे वो इसी के ऊपर आने वाला है और वाटरफॉल मिडल में से लेंगे हम, साइड की रॉक्स को कंप्लीट कर लेते हैं पहले, ठीक है, क्योंकि उसके बाद हम इसके ऊपर ग्रीनरी वगैरह भी बनाने वाले हैं, तो इसलिए हम शुरुआत में सबसे पहले बेस लेयर्स लगा के इसको कंप्लीट कर लेते हैं। चलिए अब हम नीचे की तरफ, जब हमारा जो नीचे वाले लेयर्स हैं वो ड्राई हो जाएंगे अच्छे से, तो हम उसमें पर्शियन ब्लू ऐड करेंगे और उसके भी आप यहाँ पर हॉरिजॉन्टल मार्क्स लगा दोगे जैसे आपने रॉक्स में लगाए थे, ठीक है, क्योंकि वाटर के अंदर भी आपको मार्क्स दिखाने रहेंगे ना, तो उसके लिए हमने यहाँ पर हॉरिजॉन्टल मार्क्स यूज करें। साथ में हम वाइट भी ले लेंगे और उसकी हेल्प से भी हम यहाँ पर मार्क्स लगा देंगे, ठीक है। जब आपका ये कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद आप यहाँ पर ले लोगे कोम ब्रश और कोम ब्रश से आप यहाँ पर हॉरिजॉन्टल मार्क्स लगा दोगे वाइट के। अच्छा, आप सपोज करो आपके पास कोम ब्रश नहीं है तो आप क्या करने वाले हो, वैसे आप जो है फ्लैट ब्रश से कोम ब्रश बना सकते हो। मैं आप लोगों को आने वाली किसी वीडियो में सिखा दूंगी किस तरह से बनाना है। और अगर अभी आपके पास नहीं है तो आप फ़ैन ब्रश भी यूज़ करते हो, कर सकते हो। तो इस वाली टेक्निक के लिए आप फ़ैन ब्रश भी यूज़ कर सकते हो। अब ऊपर से वाटरफॉल हम यहाँ पर नीचे फॉल करेंगे। उसके लिए हम सबसे पहले जो शुरुआत करेंगे वो हम करेंगे लाइट ब्लू कलर से। तो ब्लू का जो यहाँ पर शेड रखा है उसमें ही हम वाइट मिक्स करके यहाँ पर लाइट ब्लू ले लेंगे, बना लेंगे और उससे आप यहाँ पर वर्टिकल स्ट्रोक्स लगाओगे। स्ट्रोक्स जो है वो ऊपर से नीचे की तरफ आएंगे जब आप वाटरफॉल यहाँ पर बनाते हो तो, ठीक है। तो यहाँ पर अच्छे से वाटरफॉल बना लेना है। और ये वाला जो आप ब्रश यहाँ यूज करोगे, यहाँ पर आपको फैन ब्रश यूज करना है या फिर कोम ब्रश यूज करना है। तो अभी तो मैं कोम ब्रश यूज कर रही हूँ, बाद में फाइनल मार्क्स के लिए मैं यहाँ पर फैन ब्रश यूज करने वाली हूँ, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पर वाटरफॉल बना लोगे और उसको हल्का हल्का डैप कर दोगे नीचे की तरफ, ठीक है। नीचे के स्ट्रोक्स भी आपको कोम ब्रश से दे देने हैं। अब यहाँ पर हम ग्रीन ले लेते हैं। ग्रीन के लिए मैंने यहाँ पर देखिए कौन कौन से कलर्स लिए हैं। एक सैप ग्रीन लिया है, एक वरेडियन ह्यू लिया है। सैप ग्रीन और वरेडियन ह्यू का दोनों का कॉम्बिनेशन लोगे आप और एक ब्रश ले लोगे कोई भी खराब सा, और उससे आप यहाँ पर डैबिंग कर दोगे। सैप ग्रीन और वरेडियन ह्यू दोनों को मिक्स करते हुए आप उससे डैबिंग कर दोगे, ठीक है। तो क्योंकि देखो वाटरफॉल कहीं भी होता है तो उसके चारों तरफ काफी सारी ग्रीनरी होती है, तो उसके लिए हम सबसे पहले बेस लगा लेंगे यहाँ पर। तो डार्क कलर जो हम ग्रीन का यूज करेंगे वो उसके लिए हाँ आप सैप ग्रीन और वेरिडियन ह्यू ले सकते हो, और अगर आपके पास परमानेंट डीप ग्रीन है तो वो भी यूज कर सकते हो आप। और हल्का सा अगर और ज्यादा डार्क हम यहाँ पे वैल्यूज ऐड करेंगे तो उसके लिए हम हल्का सा ब्लैक ऐड कर सकते हैं, ठीक है। लाइट ग्रीन हमको यहाँ पर चाहिएगा तो परमानेंट लाइट ग्रीन अगर आपके पास है तो वो यूज कर सकते हो आप, लेकिन यहाँ पर हम यूज करेंगे वरेडियन ह्यू में लेमन येलो मिक्स करके यहाँ पर हम लाइट ग्रीन बना लेंगे और उससे हम यहाँ पर डैबिंग कर देंगे। तो इस तरह से आप पूरा जो ग्रीन का डैबिंग है वो यहाँ पर कर दोगे। उसका अच्छे से आपको कॉम्बिनेशन लगाना है, डार्क कलर भी लेते जाना है, लाइट कलर भी लेते जाना है और बहुत अच्छे से यहाँ पर आपको डैबिंग कर देनी है ब्रश की हेल्प से, ठीक है। ब्रश मैंने आप लोगों को बता ही दिया।
यहाँ पर आप किस तरह से ब्रश यहाँ पर यूज करोगे। ओके, फ्लैट ब्रश ले लेना है, सिंपल यहाँ पर फ्लैट ब्रश ले लेना। अब देखो यहाँ पर एक मैं डिफरेंट शेड यूज कर रही हूँ, मेजेंटा का शेड ले रही हूँ मैं यहाँ पर। ये शेड हमारे कॉम्बिने जो ब्रश सेट मैंने यहाँ यूज करा है उसमें नहीं है, बट मुझे ऐसा लगा कि फ्लावर्स थोड़े से डिफरेंट बनाने चाहिए, तो इसके लिए हम यहाँ पर एक तो यूज करेंगे ऑरेंज। तो ऑरेंज तो आप बना सकते हो, है ना, येलो कलर मिक्स करके और रेड कलर के साथ आप मिक्स करके ऑरेंज बनाओगे और राउंड ब्रश की हेल्प से यहाँ पर हल्के हल्के फ्लावर्स बनाओगे डैप करते हुए, नीचे की तरफ फॉल होते हुए, ठीक है। तो उसके लिए हम यहाँ पर येलो भी लेंगे कभी कभी और ऑरेंज भी लेंगे कभी कभी, और यहाँ पर हम जो ब्रश ले रहे हैं उसके लिए वो हम राउंड ब्रश लेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो ऊपर से नीचे की तरफ आपको फ्लावर्स को फॉल करना है, तो आपके जो स्ट्रोक्स रहेंगे वो डैप करते हुए ऊपर से नीचे की तरफ ही आएंगे। तो इस तरह से आप ऊपर से नीचे तक की तरफ डैप करते हुए फ्लावर्स के स्ट्रोक्स लाओगे। दूसरी तरफ जो मैं फ्लावर के स्ट्रोक्स यहाँ पे बना रही हूँ वो मैं बना रही हूँ यहाँ पर मेजेंटा का शेड यूज करके, ठीक है, क्योंकि मुझे लगा बहुत ज्यादा येलो येलो हो जाएगा, थोड़ा सा डिफरेंट शेड ले लेते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर मेजेंटा लिया है। मेजेंटा का लाइट और डार्क टोन दोनों यहाँ पे मैंने यूज करा है। यहाँ पर ये जो फ्लावर नीचे फॉल हो रहे हैं रॉक्स में, उनको बनाने के लिए, ठीक है। तो दोनों को ले लेंगे हम, हल्का हल्का डैप करते हुए यहाँ पर दोनों के फ्लावर के स्ट्रोक्स हम यहाँ पर लगा देंगे, ठीक है। अब थोड़ा सा लाइट ग्रीन कहीं कहीं पर ऐड कर देते हैं जहां जरूरत है, और इस तरह से हम यहाँ पर ग्रीनरी जो है इसकी, इसमें डेप्थ क्रिएट करेंगे। येलो के लिए मैंने यहाँ पर कैडमियम येलो चॉइस किया है, ठीक है। लेमन येलो थोड़ा सा अगर येलो ऑकर के साथ मिक्स करोगे आप तो आपको ये वाला शेड मिल जाएगा। और यहाँ पर हम हल्की हल्की डैबिंग कर देते हैं। अब जो हम यहाँ पर ब्रश स्ट्रोक्स ले रहे हैं ना, वो हम यूज़ कर रहे हैं फैन ब्रश के। जैसे कि मैंने आप लोगों को शुरू में ही बताया था कि बाद में मैं इस पेंटिंग के अंदर फैन ब्रश यूज़ करने वाली हूँ, तो यहाँ पर हमने फैन ब्रश ले लिया है। वाटरफॉल के नीचे मार्क्स बनाएंगे, उसके लिए हम यहाँ पर फैन ब्रश लेंगे। वाइट कलर लेना है अब आपको लास्ट इसके अंदर, जब लास्ट टचअप हम करते हैं ना वाटरफॉल में, तो उसके लिए हमको वाइट कलर लेना रहता है। वाइट कलर से आप नीचे से हॉरिजॉन्टल लेके आओगे स्ट्रोक्स और एकदम फैलाते हुए स्ट्रोक्स लाने हैं, ठीक है। इसी के लिए हमने यहाँ पर फैन ब्रश लिया है। फैन ब्रश से ये वाले जो स्ट्रोक्स हैं ये बहुत अच्छे आते हैं। तो अगर आप वाटरफॉल बनाना पसंद करते हो तो डेफिनेटली आपके कलेक्शन में एक फैन ब्रश होना चाहिए, है ना। उससे आपके रिजल्ट्स बहुत अच्छे आएंगे, एकदम आपको जो है स्ट्रोक्स फैले फैले मिलेंगे, जो कि आप अगर कोशिश करो कि हम उसको फ्लैट ब्रश से कर लेते हैं या राउंड ब्रश से कर लेते हैं तो मुझे नहीं लगता हेल्पफुल रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम वाइट ऐड कर लेते हैं। नीचे वाले एरिया में भी मैंने यहाँ पर वाइट ऐड किया है, ठीक है। टिप के लिए थोड़ा यहाँ पर ग्रीन ऐड करेंगे। साइड के अंदर एक बुश बना रही हूँ मैं यहाँ पर, और उस बुश को बिल्कुल फ्रंट में लिया है मैंने, तो उसके लिए मैं यहाँ पर ग्रीन ऐड कर रही हूँ। ग्रीन के यहाँ पे दोनों शेड्स ले लेने वाली हूँ मैं, ठीक है, सैप ग्रीन और वरेडियन ह्यू दोनों को मिक्स कर लिया है, और राउंड ब्रश से यहाँ पर लीव्स की डैबिंग कर रही हूँ, ठीक है। साथ में हम लाइट ग्रीन भी यूज करेंगे और उसके साथ भी हम यहाँ पर हल्की हल्की डैबिंग कर देंगे। और उस तरह से आप यहाँ पर कॉर्नर के अंदर, because देखो एक कॉर्नर अगर खाली रह जाता है और तो चलता है, लेकिन अगर दोनों ही कॉर्नर खाली रह जाते हैं तो ऐसा लगता है कि पेंटिंग बहुत ज़्यादा एम्प्टी लग रही है। तो इस वजह से मैंने यहाँ पर बुश ले लिया और इस बुश को मैं अच्छे से यहाँ पर डैबिंग कर दूंगी राउंड ब्रश की हेल्प से। अब यहाँ पर है ना डार्क टोन्स ऐड कर रही हूँ मैं, उसके लिए मैंने ब्लैक कलर लिया है। ब्राउन के अंदर थोड़ा सा डार्क ज़्यादा ब्लैक मिला लेंगे और उसको मैं यहाँ पर डार्क टोन यहाँ पर ऐड कर दूंगी। चलिए, तो ये जो पेंटिंग है हम यहाँ पर भी रोक सकते हैं वैसे, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर नीचे वाले एरिया में काफ़ी ज़्यादा एम्प्टी खालीपन लग रहा है मुझे, ठीक है। तो देखिए वाटरफॉल का जो इफेक्ट आया ये बहुत अच्छा है, ग्रीनरी का जो इफेक्ट है वो भी बहुत अच्छा है। हल्का सा मुझे ऐसा लगता है कि इसमें हमको डेप्थ और ज़्यादा ऐड कर लेनी चाहिए, तो उसके लिए मैं यहाँ पर देखिए एक तो नीचे स्टोन्स बना देती हूँ। तो स्टोन्स बना देते हैं यहाँ पर हम, इसके लिए हम ब्लैक कलर यूज़ कर लेंगे। और इन स्टोन्स को हम जहाँ जहाँ हमको लगता है ना कि कहीं सबसे अच्छे लाइफ सेवर होते हैं जब आप पेंटिंग कर रहे होते हो, तो आपको अगर लगता है कि पेंटिंग कहीं पर ऐसे इनकम्प्लीट सी लग रही है तो आप अपनी Waterfall Painting के अंदर ये स्टोन्स आप ऐड कर सकते हो कहीं भी, ठीक है। तो इस तरह से हम यहाँ पर ऐड कर देते हैं स्टोन्स। इसके अलावा है ना डेप्थ ऐड कर रही हूँ मैं डार्क कलर से। जब भी आप कहीं पर अगर आपको मिसिंग लगती है कई चीज़ें तो वहाँ पर आप डेप्थ ऐड कर सकते हो। डेप्थ ऐड करने से आपकी जो पेंटिंग है और ज़्यादा ब्यूटीफुल लगने लगती है। तो कभी भी पेंटिंग खत्म करने की यहाँ पर आपको जल्दी नहीं करनी है, ठीक है। हल्का हल्का यहाँ पर कोशिश करना है कि डिटेलिंग बहुत अच्छे से दे पाओ आप अपनी पेंटिंग के लिए। तो यहाँ पर हम डिटेलिंग दे देते हैं और साथ में यहाँ पर देखो उसके बाद जब आप डेप्थ ऐड कर दोगे तो आप फाइनल टचअप आप यहाँ पर फैन ब्रश का ऐड करोगे और उसके लिए आप व्हाइट लोगे फिर से, और फिर यहाँ पर फाइनल टचअप आप फैन ब्रश का ऐड कर दोगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर मुझे लगता है मेरी पेंटिंग कंप्लीट हो गई है और बहुत ही ब्यूटीफुल निकल के आई है। हल्की हल्की डैबिंग कर देंगे स्टोन्स के आसपास भी, वाटर का हल्का स्प्लैटर टेक्निक हम यहाँ पर शो कर देंगे, ठीक है, फैन ब्रश की हेल्प से ही। और फाइनल टचअप लास्ट के अंदर लाइटर टोन हम यहाँ पर बुश के अंदर ऐड कर देंगे। तो बहुत सुंदर निकल के आई है पेंटिंग, बहुत ही प्यारी लग रही है। डेफिनेटली आप बना सकते हो और आप अगर बना के मुझे दिखाना चाहते हो तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे टैग करिएगा, मैं आपको आपका वर्क देखना पसंद करूंगी। Thank you so much for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद करती हूँ वीडियो हेल्पफुल रहा।